Hello friends, myself Nirav Patel. मेरा नाम नीरव पटेल है। I am from Surendranagar district, Gujarat state. So यहाँ पर मैं अपनी Ulcerative colitis की पूरी स्टोरी है जो बताने आया हूँ। मुझे फर्स्ट टाइम नवंबर 2018 में ये प्रॉब्लम दिक्कत शुरू हुई। सबसे पहले ब्लीडिंग आता था लेटरिन जाते वक्त। उस टाइम पता नहीं था कि ये क्या है, कुछ है क्या पता नहीं। फिर यहाँ पर एमडी और एमएस डॉक्टर की गाइडेंस ली। उन्होंने भी लोकल जो रेमेडीज़ होती है वो बताई कि ये मतलब क्या है, उनको भी नहीं पता था। उसके बाद 2-3 महीना तक इलाज चला, लेकिन उसमें कुछ चेंजेस नहीं हुआ, कंडीशन वर्स्ट टू वर्स्ट होती गई। फिर उसके बाद 2019 फरवरी में मेरा कोलोनोस्कोपी हुआ। कोलोनोस्कोपी में डॉक्टर ने बताया कि आपको ulcerative colitis, inflammatory bowel disease, IBD UC है विथ मॉडरेट एक्टिविटी। उसके बाद तुरंत ही उन्होंने ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दी। ट्रीटमेंट में उन लोग स्टेरॉइड देते थे, वाइसोनॉल, फिर मेजाकॉल, दोनों एक साथ चल रही थी। उसके बाद 2-3 महीने बाद अचानक से एक मेरे एक्स्ट्रा पल्मोनरी जो टीबी बोलते हैं, ट्यूबरकुलोसिस, वो मालूम चला। यहाँ पर नेक पर एक गड्ढा जैसा हो गया, उसका ऑपरेशन हुआ। वो दोनों एक साथ मेरे को टीबी की भी ट्रीटमेंट लेनी पड़ती थी और ये साथ ये स्टीरॉयड भी चलती थी। तो बहुत वर्स्ट फेज में मैं चला गया। मेंटली डिप्रेस भी रहता था क्योंकि यंग एज थी, न्यूली मैरिड था, घर पे पेरेंट्स भी इतनी बहुत सारा चिंतित थे कि ये क्या हुआ, कैसे हुआ। फिर उसके बाद 6 महीने तक टीबी की ट्रीटमेंट ख़त्म हुई। ये इसके बाद ये स्टीरॉयड कम से स्लोली स्लोली रिड्यूस होती गई और बंद कर दी। फिर भी एक ऐसा कोई चेंजेस नहीं था। मतलब दूसरी बार फिर से दिवाली के टाइम पर I think सितंबर अक्टूबर में 2019 में फिर से ये ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई। उसके बाद मैंने यूट्यूब पर ऐसे भी सर्च करता रहते हैं हम, तो यूट्यूब पर मैंने डॉक्टर विक्रम चौहान सर का नाम सुना, उनकी कुछ टेस्टिमोनियल वीडियोस देखी। उसके बाद हमने वहाँ पर कांटेक्ट किया। कांटेक्ट करने के बाद सर ने बोला कि आप इस तरह का जो पैक आता है उसका सब डिटेल बताया कि ये Ulcerative colitis का पूरा जो पैक आता है उसमें अर्जुनावटी, कुटज घनवटी, हस्तकादि चूर्ण और पित्ता बैलेंस, जो पूरा 4 दवाइयाँ आती है वो लेना आप स्टार्ट कीजिए। फिर मैंने 2019 के एंड में से ये दवाइयाँ सब स्टार्ट कर दी। ठीक है, आज 1 साल हो गया है।
एक साल से मुझे पूरी राहत है, मतलब ब्लीडिंग तो बंद ही हो गई है। फिर मेरा वेट 18 kg, 18 kg reduce हो गया था, वो भी अब ये आयुर्वेदिक दवा के साथ धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो गया है। 6 से 8 किलो मेरा वेट जो लोएस्ट पॉइंट था उससे बढ़ा है। और ब्लीडिंग तो बिल्कुल बंद हो गई है। पहले मुझे 8 से 10 बार मोशन जाना पड़ता था, म्यूकस के साथ आता था, वो भी बंद हो गया। आज नॉर्मली जो डे टू डे हम 1-2 बार जाते हैं वही जाना पड़ता है। इम्यूनिटी भी बढ़ी है। अभी 6 महीने के बाद दवा लेने के बाद मेरी ऑलमोस्ट दवाइयाँ सर और मैडम ने, मंजुला मैडम के भी अभी मैं कंसल्टेंसी ले रहा हूँ, उन्होंने भी काफ़ी दवाइयाँ रिड्यूस कर दी है। उसमें अभी कोल्स्ट्रीन भी और कुटस 2 ही चल रही है। और खाने में परहेज रखना इस डिसीज़ में बहुत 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 ज़रूरी है। सर ने भी बोला था, मैम ने भी बोला था कि खाने में परहेज रखने से इस पर ज़्यादा कंट्रोल आ सकता है। उस एलोपैथी डॉक्टर बोलते हैं कि खाने में, मतलब वो भी बोलते हैं परहेज रखो, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं बोलते, लेकिन इसमें बार बार इसीलिए होता है। लेकिन आयुर्वेदिक में ये बात है कि थोड़ा टाइम लगेगा फिर बिल्कुल क्योर होगा। एलोपैथी में तो मैंने आशा ही छोड़ दी थी कि कुछ हो ही नहीं सकता, मतलब this is non curable disease as per allopathic, right. But Ayurvedic में आने के बाद मुझे पता चला कि उसका भी क्योर है। डिप्रेशन में जो चला गया था उससे भी बाहर आ गए, अब अभी बिल्कुल नॉर्मल लाइफ जी रहे। हाँ, अभी परहेज़ ज़रूर रखना पड़ता है कि हमको दूध, मिल्क और मिल्क डेयरी प्रोडक्ट नहीं खानी है, मिर्च मसाला वाला नहीं खाना है, मतलब वो तो चलो ठीक है, इतना सारा क्योर हो गया तो वो तो माइनर बाबत है, ठीक है। और आज मंजुला मैम से अभी मेरी ट्रीटमेंट चल रही है, विक्रम चौहान सर का भी मैं कंसल्टेंसी ऑनलाइन ले रहा हूँ। बिल्कुल राहत है, मैं सबको रिकमेंड दूंगा कि इस Ulcerative colitis में वो मेरे भगवान साबित हुए, क्योंकि हम लोगों ने तो छोड़ ही दिया था कि ठीक होगा। इस मेरी एज 30 है, राइट, जब हुआ था मैं 28 का था, तो इस एज में ये होने से as on point of professional life में भी डिस्टर्ब हो जाते हैं, पर्सनल लाइफ में भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। लेकिन एक नया माहौल मुझे मिला सर के कांटेक्ट में, मैम के कांटेक्ट में आने से, और आज मैं बिल्कुल पूरी तरह ठीक हूँ। परहेज़ रखता हूँ, चलो वो भी धीरे धीरे मैम ने सर ने बोला है वो भी अब मतलब ठीक हो जाएगा सब कुछ। तो आज मैं सब लोगों को यही बोलता हूँ कि Ulcerative colitis और IBD में तो मैम और सर मेरे भगवान साबित हुए। So thank you Planet Ayurveda, thanks God, all the best.